नमस्कार दोस्तों में चैनल में आपका स्वागत है आज मैं लेकर आया हूँ भारत का पर्मुक सुचांकों में कितना रैंकिंग है और 20 में पर्थम अस्तान किसका है आज हम देखेंगे जो एक्जाम के डिश्टी से बहुत ही इंपोर्टेंट कॉस्चन रख सकते हैं तो देश सामिल हुए थे 190 देशों के सुची में भारत का रैंकिंग है फिर आगे देखेंगे गुलोबल हंगर इंडेक्स में भारत का अस्तान 103 है सबसे सीर्स अस्तान पर बेलारुस यानि कि बेलारुस में भुकमरी के समस्या ना के बराबर एक दम एक नंबर पर है और 119 दे सामिल हुए थे पर्थम आस्तान सिंगापूर का है पर्थम शेंगफूर का है मानोविकाश सुचांक मानोविकाश सुचंक IP दोरा जारी किया गया है जिसमें 120 ngacaktet झे भारत का अस्तान 130 है और पर्थम अस्तान नौर्어요 के बैस्वी दस्ता सुचांक बैस्विक डास्ता चुचंग यानी के 360 देसों के सुचिं के भारत का अस्थान थिर्भनंवें आस्थान पर पर उत्तर कोरिया है सुचांक में जपान- अंतिम wil शूचांग का उसी तरह देखेंगा बैस विग नाव चार सुचांक में सभी देश में भारत का रंगे संतावन है पर्थ शूर्जर लेंड और अंतीम अस्ताव यमन का है कि उसी तरह देखेंगा बैस्विक सांती सुचांग जी पी आई गलोबल पेस इंडेक्स द्वारा जारी किया जाता है 165 देशों में भारत का रहां 136 है पर्था महास्तान पर आइसलेंड अंती महास्तान पर सीरिया है इसमें एपड़ी कौन फीडियन्स इंडेक्स में 25 देशों में भारत का रहा है पर्था महास्तान पर अमेरिका अंती महास्तान पर ब्राजील है पर तेक्स बीडेसी सुचांग निवेश सुचांग में है कि आप वीडेस के लोग आपकी भारत में कितना निवेश करने पर पर्थम अस्तान पर नॉर्वे और अंतिम अस्तान पर उतर कोरिया है भारत के इसमें देखा जाए तो 2017 136 जो अभी 138 हो गया है विस खुष हाली रिपोर्ट भी वर्ल्ड हैपिनेस रिपोर्ट यह पुछा गया था यूपी आरो यह और यहारो 2018 में कुछन पूची कई थी 156 भारत का रैंक 133 है 2017 में 122 थी और पर्थम अस्तान पर फिल्लेंड अंतिम अस्तान पर बुरांडी यह 20 खुष हाली रिपोर्ट जारी किया गया है जिसमें भारत का रैंकिंग 133 हो गई है और पर्थम अस्तान पर फिल्लेंड फिल्लेंड के लोग ज्यादा ही खुष हाल है और भारत 133 रैंकिंग है उसी तरह देखेंगा अंतराश्ट्री यह बहुतिक संपाता सुचांक आ अमेर का और अंती मस्तान पर बेनेजुएला है जी दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा है जरूर ही कमेंट और करके मुझे बताईएगा और लाइक करना ना भूले और चैनल को सस्क्राइब कर देंगे इससे आने बले वीडियो और आपके पास तुरंत ही मिलेंगे तो च